हेलो फ्रेंट्स वेलकब दो स्टेडी मास्टर में उपका फ्रेंट्स तरह है तो फ्रेंट्स आज मैं आपको बता रहा हूं कि जो SSE का एक्जाम है वो कब होना है अब मैं आज सिर्फ हम बात करेंगे SSE CGL की फिर पास बहुत सारे करने की ज़रूरत नहीं है कुछ लोग क्या सोच रहें कुछ लोग कहते हैं कि एक्जाम सब्टेंबर में होगा कुछ लोग कहते हैं किसी और को देना है vendor को तो भी SSC ने नया vendor नहीं ढूंडा भी SSC को नया vendor नहीं मिला जब SSC को नया vendor मिल जाएगा फिल इनको जो exam करवाएंगे तो अभी SSC ने schedule किया है कि जो SSC 2018 SSC CGL 2018 होना था होना कब था होना यह अगस्त में था लेकिन यह अगस्त में नहीं हो पाया अब SSC कि जो CGL है यह 2019 में होगा 2019 में और कितनी तारीक हो योगा फ़रवरी में तो आप आराम से आपके पस चार महीन है जिन्हों जिए प्रप्रेशन चुरू नहीं कि वो कर सकते हैं टैंशन फ्री हो कि आप डेली 3-4 घंटे पढ़िये ज्यादा भी आपको ज्यादा मेनत करने की जुरूरत भी नहीं कि डेली आप 8-9 घंटे लगा रहे हैं अभी इतनी जुरूरत नहीं है डेली 3-4 घंटे पढ़िये आपका एक्जाम अच्छे से क्लियर हो जाएगा CGL 2018 अगस्त में होना था लेकिन नहीं हो पाया अब CGL 2018 ही 2019 में होगा फरवरी के अंदर अभी कुछ बच्चों के और डाउट है कि सर अगर अगर ये CGL 2018 2019 में होगा फरवरी में तो फिर CET Common and Eligibility Test ये कब होगा 2019 का तो फ्रेंट्स ये शेडियूल किया गया है फरवरी में लेकिन ये निकाल अगा तो अब ये 2019 वाला ये अगस्त में होगा फिर अगस्त के अंदर तो आपको सारे डाउट क्लियर होगे होगे अगर किसी को डाउट है तो प्लीज नीचे कमेंट कर दीजे और किसी को जानना है कि SSC CPO का एग्जाम कब होगा तो प्लीज one more thing अगर आप लोग पहली बार हमारे चैनल पर आया हैं तो इसको सब्सक्राइब कर लें और साथ में बेल आइकन का बटन जरूर दो आएं ताकि हमारे आने वाले हर वीडियो के अपडेट आपको मिलती रहें थैंक्यू सो मच फ्रेंड्स